हेलो मेरे विद्धे अर्थियों, जानने वालों और दोस्तों जावा फार इस्कूल चैनल में आपका एक बर फिर से स्वागत है आज दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही सिंपल जावा के प्रोग्राम के बारे में जहां पर हम सिखेंगे कि किसी स्कूयर का एरिया कैसे निकाल सकते है प्रोग्राम बनाने से पहले, जैसे कि मैं पहले भी आपको वीडियो में बता चुका हूँ कि किसी की प्रोग्राम को बनाने से पहले उसका लाजिक निकालना बहुत जरूरी है अब अगर हमको किसी square का area निकालना है तो square के area का formula मालूम होना चाहिए तो square के area formula होता है side square यानि कि भुजा का square को चारो side ने बराबर होती है तो इस तरीके से भुजा का square है तो area के लिए तो एक हमें variable चाहिए तो area को store कर सके और दूसरा side को store कर सके वह एक variable जाहिए इस तरीके से हमें डो variable चाहिए जिससे हम किसी भी square का area निकाल सके हैं तो इसके लिए क्या करते हैं कि सबसे पहले class बना लेते हैं class का नाम रख लेते हैं इस square area अब इस square area class में हम open कर लेते हैं इस class को और यह हमारे पर predefined core यहां पर आ जाता है बनके इसे हम control A से हटा देते हैं इलीट कर देते हैं और यहां पर हम simple लिखते हैं आज दोस्तों हम लोग जो है इसे बनाते हैं command line argument के तुरूँ तो हमको जो है java.io import करने के ज़र्ण नहीं है सीधे लिखते हैं class square area इसके अंदर आते हैं और यहां पर हम main को define करते हैं public static wide and main इसमें हम pass कर देते हैं int side तो square की side हमने यहां पर pass कर दिया. command line argument क्या होता है दोस्तों कि program run होने दे ठीक पहले यह हमारे argument की value को accept करता है, demand करता है तो उसको हम value आपर provide कर देते हैं इसके लिए यहां पर एक हम लेते हैं int a for area अब area calculate करने का formula है side into side area calculate होने के बाद अब हमको इसे print कराना है system.out.println और यहां पर हम कह देंगे की area of square is क्या है plus a, a में area आया है तो इस तरीके से दोस्तों यह basic से simple सा program हमारा square का area find करने का बन गया है इसे compile करा लेते हैं यह देखिए यहां पर compile करा है कुछ इदर आ रही है इदर क्या है यह देखिए वाइड की दिखिए हमने कुछ और लिख दिया अब सिर्थ से compile करते हैं यह देखिए class compile no syntax error इसे close कर देते हैं यहां पर right click करते हैं run कराते हैं अब देखिए run होने से ठीक पहले यह value पूछ राएगी साइट की value क्या है तो सबोच करिए हमने डाल दिया site की value टू एंटर किया यह दे एरिया विस वाइर इस फोर यानि कि जो हमने 2 डाला था उसका 4 दूटूजा 4 आ गया इसी तरीके से अगर हम फिर से दूसरी value डालते हैं तो इस तरीके से दोस्तों हम सिंपल सा एक प्रोग्राम बना सकते हैं किसी का भी एरिया फाइंड करने का तो इसके लिए हमें जरूरी गया है कि उसका हमें फार्मूला मालूम होना चाहिए और उस फार्मूले में कौन-कौन से wearables युज रही है ये पता हूंए इसके according हम उस फार्मूले को अपने प्रोग्राम में implement करके वह प्रोग्राम बना सकते हैं इसके अलबा और भी हमने basic program बताएं हैं अगर आपको देखने हैं तो आपको हमारे पुराने वीडियो जाके देख सकते हैं कई एरिया के उसमें pro circle का एरिया है rectangle का एरिया है इस सब का एरिया का program वह आपके बनाके बताया हुआ है तो आज के लिए दोस्तों इतना ही रखते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कल मत बूलिए और ज्यादर ज्यादर लोगों तक पहुचाए जिससे उनको भी जावा की बेसिक कॉंसेट क्लियर हो हम आगे चलके इसको और डिटेल में सारे कॉंसेट समझेंगे तो आचे लिए दोस्तों जहिन जय भारत जय भारती